नमस्कार, INBCN NEWS की खास पेशकश खास मुलाकात में आपका स्वागत है। दर्शकों, जिस प्रकार से देखा जा रहा है मौसम काफी सुहाना होता जा रहा है, बारिश का मौसम है और बारिश के मौसम में जो है लोग काफी लुत्फ उठाते हैं, लेकिन हर चीज के दो पहलू होते हैं। उसी प्रकार से देखा जाए तो जैसी ही बारिश आती है कई बीमारियों को आमंत्रण दिया जाता है और कई बीमारियां फैलती है। और उसी के विषय में हम चर्चा करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर प्रतीक धुमाळ और मैं हूं आप सभी का दोस्त मनीष टेमरे। डॉक्टर प्रतीक, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास शो में जिसका नाम है खास मुलाकात और आज हमारे लिए काफी खास है।
धन्यवाद।
तो आ, किसी भी किताब को पढ़ने से पहले उस किताब का इंडेक्स देखना काफी जरूरी होता है। तो सबसे पहले हम आपका परिचय जानना चाहेंगे, किस प्रकार से जो है nagpur शहर में आपका बहुत बड़ा नाम है, फिर भी आपका एक परिचय के तौर पर आप क्या बताना चाहेंगे?
नमस्ते, मेरा नाम है डॉक्टर प्रतीक धुमाळ। मैं कंसल्टेंट फिजिशियन एंड डायबिटोलॉजिस्ट हूँ at Vinayak wellness centre nagpur।
अ, क्या बताना चाहेंगे सर, जिस प्रकार से जो है बारिश का मौसम चल रहा है और बारिश के मौसम में काफी सारी बीमारियां स्प्रेड होती जा रही है, कौन-कौन सी बीमारियों का खतरा ज्यादा बढ़ जाता है बारिश के मौसम में, क्या बताना चाहेंगे?
बारिश में कई तरह की बीमारियां फैलती है, जैसे कि चिकनगुनिया, डेंगू, मलेरिया, leptospirosis, typhoid fever. और जो ये डेंगू और मलेरिया जो होती है, डेंगू और चिकनगुनिया जो होती है वो एक वायरस के कारण फैलती है और मलेरिया जो होती है वो पैरासाइट इन्फेक्शन के वजह से होता है।
हाँ। अ, किस प्रकार से किसी भी बीमारी के जो है लक्षण होते हैं, तो ये किस प्रकार से समझा जाए कि किसी को चिकनगुनिया या जिस प्रकार से आपने बीमारियां बताई है, इसके लक्षण किस प्रकार से होते हैं?
ये आ, सबसे सबसे पहले मरीज को एक बुखार बुखार आता है। बुखार जो है वो 100 के ऊपर से चला जाता है, 102, 104 का बुखार आता है और उसके साथ वायरल टिपिकल वायरल सिम्टम जिसको हम कहते हैं, वॉमिटिंग होना या आंखें लाल होना, स्किन पे रैशेज आना या फिर पसीना आके बुखार आना, ये ये सारे सिम्टम्स वायरल सिम्टम्स में ये सारे बुक सारे बीमारियों में आते हैं।
हाँ, हाई फीवर। हाँ, इस प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं, ये कहना है डॉक्टर साहब का। जिस प्रकार से कई बार इस बात को आप मिथ्या बोलेंगे या सही बोलेंगे, इसका इन्फेक्शन जो है मच्छर द्वारा होता है, ऐसा भी बोला जाता है और कई विशेषज्ञ भी इस बात को बताते हैं। तो इसको किस प्रकार से एलोबरेट करना चाहेंगे आप? अ, सच में या मच्छर से इन्फेक्शन फैलता है, क्या बताना चाहेंगे?
जी हाँ, आपने सही कहा, ये मच्छरों के वजह से ही होता है। जैसे कि चिकनगुनिया और डेंगू जो है वो वायरस के कारण होता है, लेकिन फैलता है मच्छरों से।
हाँ,
जैसे और ये मच्छर को हम कहते हैं एडीज मस्किटो।
हाँ,
और जो मलेरिया है वो प्लाज्मोडियम के वजह से होता है। प्लाज्मोडियम एक पैरासाइट है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम जो है वो सीवियर मलेरिया देता है और मलेरिया भी फैलता है मस्किटो से और ये मस्किटो को हम एनाफोलिस मस्किटो कहते हैं।
हाँ।
अभी जो एडीज की मस्किटो है वो जो है हमें फ्रेश वाटर में पाई जाती है।
हाँ।
ये
ये मादा होती है या नर होती है, क्या बताना चाहेंगे सर?
एनाफोलिस मस्किटो जो है वो फीमेल मस्किटो होती है और जो ये फीमेल मस्किटो जो है एनाफोलिस नामक की वो गंदे पानी में पनपती है, जैसे कि आपके कैनल्स में, क्लॉग्ड ड्रेनेजेस में या फिर लेक्स में, पॉन्ड्स में पाई जाती है।
हाँ।
और इसके ये जो एडीज जो मस्किटो है जिससे डेंगू और चिकनगुनिया फैलता है, ये फ्रेश वाटर में पाई जाती है, जैसे कि आपके टेरेस में हो सकता है या, या फिर आपके गार्डन्स में, पौधों में, ये सारे जगह पे, जैसे आपके कूलर्स, कूलर्स जिसने आपने लगाए हुए रहेंगे तो कूलर के पानी में भी ये मच्छर पनपती है।
जिस प्रकार से डॉक्टर साहब ने बताया, ये जो है ये शरीर पे हमला करने वाले हमलावर है, जो कि काफी काफी भयानक तरीके से शरीर पर हमला करते हैं, जिसके बाद हमारी रोग प्रतिकारात्मक शक्ति है वो काफी कम हो जाती है, ऐसा भी कहा जाता है। तो इन हमलावरों को कैसे पहचाने, किस प्रकार के मच्छर रहते हैं, इनका मतलब क्या बताना चाहेंगे विशेषताएं, किस प्रकार के भिन्न मच्छर होते हैं ये?
एडीज मस्किटो जो है वो हमें दिन के टाइम में काटते हैं और जो एनाफोलिस मस्किटो जिससे मलेरिया होता है वो शाम के टाइम पे काटते हैं। और जो मैंने कहा कि एडीज मस्किटो जो है वो फ्रेश वाटर में पाई जाती है और एनाफोलिस मस्किटो मलेरिया जो देती है वो गंदे पानी में पाई जाती है।
किसी भी बीमारी के निदान के लिए, किसी भी रोग का निदान भिन्न टेस्ट के द्वारा किया जाता है, तो क्या बताना चाहेंगे ये जो तीन जटिल बीमारी आपने बताई है जो कि रोग प्रतिकारात्मक शक्ति पर सीधा हमला करती है, तो इनकी टेस्ट किस प्रकार से होती है और किस प्रकार की टेस्ट से ये पता चलता है कि ये बीमारियां हुई है?
अ, सबसे पहले जब मरीज़ डॉक्टर के पास आता है तभी हम डॉक्टर को साइंस एंड सिम्टम्स देख के ही पता चल जाता है कि ये एक वायरल फीवर का डाउट आ जाता है। लेकिन इसके अलावा ब्लड टेस्ट करना बहुत ज़रूरी रहता है। जैसे हम अलग-अलग प्रकार के ब्लड टेस्ट अवेलेबल हैं, हम लोग का जिसको पीसीआर टेस्ट बोलते हैं, पीसीआर टेस्ट से तुरंत पता चल जाता है, अर्ली डायग्नोसिस करने में हेल्प करता है वो।
हाँ।
तो चिकनगुनिया हो या डेंगू हो, मलेरिया हो, वो एक एंटीजन टेस्ट होता है, उससे हम लोग को पता चल जाता है कि ये कौन सी बीमारी आप पकड़ी हुई है। इसके अलावा और भी टेस्ट है, जैसे कि CBC test, complete blood count, उसमें टिपिकल वायरल पिक्चर दिख, दिखता है।
हाँ।
जैसे कि अगर बैक्टीरियल फीवर हो तो हम लोग बोलते हैं वाइट ब्लड सेल्स बढ़ जाते हैं, जो सफ़ेद पेशी जो है वो बढ़ते हैं। लेकिन ये वायरल फीवर है उसके कारण डब्ल्यूबीसी काउंट हमेशा लो रहता है, प्लेटलेट काउंट भी लो होता है।
हाँ।
इसके लिए अ, फिर प्लेटलेट चढ़ाने का भी टाइम टाइम आ सकता है। इसके अलावा लीवर फंक्शन टेस्ट करते हैं। लीवर फंक्शन टेस्ट में हम लोग लीवर के एंजाइम्स देखते हैं और किडनी का टेस्ट भी कर सकते हैं, क्रिएटिनिन टेस्ट कर सकते हैं। तो पता चल जाता है कि ये बीमारियों ने कौन से कौन से अवयव पे इसका असर हो गया है।
जिस प्रकार से बोला जाता है बीमारियां तो कौन सी भी अच्छी नहीं होती, बीमारियां अक्सर जो है हमें झंझोड़ देती है। फिर भी एक बात पूछना चाहूंगा, क्या ये जानलेवा होती है?
ये बीमारियां अधिकतर 50% टाइम्स जानलेवा नहीं होती है। मोस्टली हम लोग उसको ओपीडी बेसिस पे भी मैनेज कर सकते हैं, लेकिन कई लोगों को वार्ड एडमिशन भी लग सकता है या कभी-कभी आईसीयू एडमिशन भी लग सकता है। इसके लिए जब भी आपको बुखार आए या कुछ ये साइंस दिखे, वायरल फीवर के साइंस दिखे, तब आप तुरंत ही डॉक्टर के पास जाके आप जांच करवा लें, ताकि हम इसको फिर ये बीमारी को हम लोग सीवियर फॉर्म में कन्वर्ट होने से रोकें।
दर्शकों, जिस प्रकार से डॉक्टर साहब ने बताया है, बीमारियों का सीजन चल रहा है, बारिश का तो सुहाना सीजन है ही, साथ ही साथ जो है दूसरी बाजू की ओर देखा जाए, दूसरी साइड से देखा जाए तो काफी बीमारियों को भी आमंत्रण ये मौसम देता है। तो डॉक्टर से नाता थोड़ा जोड़ के रखे, क्योंकि इस सीजन में जो है काफी बीमारियों का आमंत्रण हम दे चुके हैं और मौसम भी दे चुका है। आपने जिस प्रकार से सीवियर फॉर्म की बात की, सीवियर फॉर्म एक्चुअल में होता क्या है ये बताइए जरा।
सीवियर फॉर्म मतलब जैसे चिकनगुनिया में मरीज डिहाइड्रेट हो जाता है, डिहाइड्रेशन के वजह से फिर और स, और और भी जैसे कि खून कमी हो, होता खून खून की कमी दिखाई देती है तो फिर ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाता है, उल्टी में से खून आता है या लैट्रिन में से खून आता है। डेंगू में देखा जाता है कि जो डॉक्टर बोलते हैं फेफड़ों में पानी भर गया, पेट में पानी भर गया, तो सांस लेने के लिए भी दिक्कत होती है। अदर देन दैट मलेरिया जो है, मलेरिया में कॉम्प्लिकेटेड मलेरिया नामक होता है जिसमें जिसको हम बोलते हैं सेरेब्रल मलेरिया।
हाँ। हाँ।
उसमें मरीज को कंफ्यूजन होता है, इररिलेवेंट बातें करता है, जो हम बोलते हैं कि फीवर जो दिमाग में चला गया है।
हाँ, हाँ। हाँ।
तो ये सब होता है। कभी-कभी पेशेंट कोमा में भी जा सकता है।
हाँ।
इसके लिए मैं फिर से एम्फसाइज करूंगा कि जब भी, भी आपको ये सब साइंस दिखे तो सीवियर फॉर्म होने तक मत रुकिए, आप तुरंत ही बुखार आए तो डॉक्टर के पास जाके उसका इलाज करवा दें और अर्ली ट्रीटमेंट लें। और स्पेशली जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है, जो सीनियर सिटीजन्स है, बच्चे हैं जिनको डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर जैसे बीमारी है, उन्होंने जांच करना एकदम ज़रूरी है।
जिस प्रकार से ग्रामीण क्षेत्रों में बोला जाता है बुखार सर पर चढ़ गया, अक्सर जो है सर पर बुखार चढ़ता है, इस सीवियर फॉर्म से ही पता चलता है कि जो है सर में बीमारी ये इस प्रकार का जो है बुखार जाने के बाद काफी कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, यही डॉक्टर साहब का यहाँ जो है कहना है।
एक सवाल यहाँ उपस्थित होता है कि ये बीमारियां होने के बाद किस प्रकार से ट्रीटमेंट लेनी चाहिए, क्योंकि अ, किसी भी बीमारियों पर अ, उपाय तो होता ही है, क्या बताना चाहेंगे ट्रीटमेंट के विषय में?
ट्रीटमेंट को हम लोग थ्री फेजेस में डिवाइड करते हैं। सबसे फॉरमोस्ट जो इम्पोर्टेंट है वो है प्रिवेंशन, क्योंकि आपको सबको पता है prevention is better than cure, तो हम लोग प्रिवेंशन पे ध्यान देते हैं।
हाँ।
इसके बाद सेकेंड स्टेप होती है मैनेजमेंट, जिसमें हम दवाई देते हैं, और थर्ड स्टेप होती है पोस्ट वायरल केयर। तो प्रिवेंशन में आप घर की सफाई या आजू बाजू की सफाई, पानी जमा नहीं होने देना टेरेस में या फिर आपके पौधों में पानी जमा नहीं होने होने देना। उसके अलावा आपका जो कूलर्स अगर आपने लगवाए हैं तो कूलर्स हटाने का भी सही समय है, तो वो हटवा दीजिए।
हाँ।
फिर इसके अलावा हम लोग बाज़ार में बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि इंसेक्ट रेपेलेंट्स है, उसको यूज़ कर सकते हैं। फिर डीडीटी स्प्रेज, गवर्नमेंट भी स्प्रेइंग करता है तो उसको एनकरेज करना चाहिए हम लोग ने। इसके अलावा घरगुती उपाय भी कर सकते हैं, जैसे कि धूप धूप लगा सकते हैं, नीम के पत्ती और कप कपूर जला के आप उसका धूप कर सकते हैं, लेकिन आप जो भी करें वो सावधानी से करें।
अ, डॉक्टर साहब, जिस प्रकार से आपने बताया है बीमारियां फैल रही है, क्या सलाह देना चाहेंगे आप जिससे कि इन बीमारियों से बचा जा सके और जो आपकी रोग प्रतिकारात्मक शक्ति है वो अ, बरकरार रहे, साथ ही साथ बढ़े?
मैनेजमेंट में हम लोग के पास मलेरिया के लिए कई सारी दवाइयाँ हैं, जैसे कि क्लोरोक्विन है, प्राइमाक्विन, आर्टीमिथर, आर्टिसुनेट जैसे दवाइयाँ अवेलेबल है। पेशेंट को ये डॉक्टर डॉक्टर के एडवाइस से लेना चाहिए। उसके अलावा वायरल फीवर जो, जो ये चिकनगुनिया और डेंगू जो है, इसमें हम लोग मोस्टली सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देते हैं। बुखार आए तो बुखार की दवाई, बुखार उतरने की दवाई देते हैं। पेन होता है तो एनाल्जेसिक्स देते हैं। प्लेटलेट कम होते हैं, प्लेटलेट कम मतलब क्या, जब डेढ़ लाख से कम होते हैं प्लेटलेट तब इसको हम लोग थ्रोम्बोसाइटोपिनिया कहते हैं। तो तब डेढ़ अगर लेकिन प्लेटलेट कब चढ़ाना चाहिए, जब फोर्टी थाउजेंड से प्लेटलेट काउंट कम हो जाए तब प्लेटलेट चढ़ाना ज़रूरी होता है। इसके अलावा आईवी फ्लूइड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पेशेंट ये सारे बीमारियों में डिहाइड्रेट हो जाता है, तो फिर आईवी फ्लूइड जो जिसे हम कहते हैं सलाइन चढ़ाना, तो डिहाइड्रेशन से पेशेंट को बचा जा सकता है। फिर आता है post post viral care. Post viral care में हमें पेशेंट को मोस्ट इम्पोर्टेंटली बेड रेस्ट करना ज़रूरी है। इसके अलावा कुछ कोई कोई बीमारियां बढ़ सकते हैं इसमें, जैसे कि चिकनगुनिया में स्पेशली अर्थराइटिस बढ़ सकता है। लॉन्ग टर्म तक ये अर्थराइटिस एग्रावेट हो सकता है, क्योंकि बुखार के वजह से पेशेंट इमोबाइल हो जाता है और जॉइंट जो है वो जकड़ जाते हैं, उसके वजह से पेशेंट मूव नहीं होता है और पेन चालू होता है जॉइंट में। तो इसके लिए भी हमारे पास उपाय रहते हैं, जैसे कि एनाल्जेसिक्स देते हैं, एच सी क्यूज नामक की दवाई दवाइयाँ अवेलेबल है, फिजियोथेरेपी कर सकते हैं, गर्म सेकाई कर सकते हैं, तो ये सब करके हम पेशेंट को जल्दी रिलीफ दे सकते हैं। और जो इतर बीमारियां हैं जैसे डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर की जो जो दवाइयाँ ले रहे हैं पेशेंट्स, तो डायबिटीज़ भी, भी में भी शुगर फ्लक्चुएट हो सकता है, हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है, हाइपरग्लाइसीमिया हो सकता है।
हाँ।
तो डॉक्टर की मदद से ये शुगर हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। बीपी भी कभी-कभी लो हो सकता है, तो डॉक्टर की सलाह से ये सब कॉम्प्लिकेशंस हम लोग कम कर सकते हैं।
अ, क्या सलाह देना चाहेंगे बीसीएन के स्टूडियो के माध्यम से आप, ताकि जो है ये जानलेवा बीमारियां लोगों को ना हो?
सलाह तो यही रहेगी कि डॉक्टर से आप जांच करवा लें और तुरंत ट्रीटमेंट चालू करें। दूसरी दूसरी और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपका न्यूट्रिशन अच्छा रहना चाहिए। आप सिंपल होम कुक्ड फूड लीजिए, बाहर का खाना खाना अवॉइड कीजिए, तले हुए फूड या फिर जंक फूड आप अवॉइड कीजिए। इसके अलावा आप घर का जो सादा खाना है, खिचड़ी या फिर सूप्स, वो इंटेक कर सकते हैं। और दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आप एडिक्वेट रेस्ट लेना बहुत ज़रूरी है। और आपको जब भी ये बीमारियां हो हो जाए तब बुखार और ये सब साइंस दिखे वायरल फीवर के, तब तुरंत ही आप डॉक्टर के पास जाके अर्ली ट्रीटमेंट लीजिए और इसके कारण हम उसको कॉम्प्लिकेशन से बचें। और दूसरी बात यह है कि prevention is better than cure. इसके लिए आप आपके आजू बाजू सफाई रखें और ताकि हम फिर ये सब बीमारी से बचें।
दर्शकों, जिस प्रकार से हमारी भारतीय संस्कृति रही है, भारतीय संस्कृति में बोला गया है आरोग्यम धन संपदा। यदि आप आरोग्यशाली हो तो सबसे जो है अमीर आप ही हो, सबसे श्रीमंत आप ही हो। इस प्रकार के जो है संदेश जो है आरोग्यम धन संपदा द्वारा दिया गया है। और जिस प्रकार से डॉक्टर प्रतीक धुमाळ ने बताया, सुहाना मौसम तो चल ही रहा है, लेकिन प्री प्रिकॉशन लेना भी जरूरी है ताकि इस जानलेवा बीमारियों के चक्रव्यूह में आप ना फंसे। और जिस प्रकार से बात हमने डॉक्टर प्रतीक धुमाळ से की, उन्होंने सभी चीजों पर प्रकाश डाला है, किस प्रकार का प्रिकॉशन लेना चाहिए, इन बीमारियों से किस प्रकार से बचना चाहिए, इनके लक्षण क्या होते हैं आदि सभी चीजों पर हमने INBCN news के स्टूडियो में चर्चा की है। और ऐसी ही चर्चाएं देखने के लिए, ऐसी जानकारी देखने के लिए हर पल देखते रहिए INBCN news. मैं था मनीष टेमरे और हमारे साथ थे डॉक्टर प्रतीक धुमाळ। धन्यवाद।
धन्यवाद।